नमस्कार दोस्तों, Aap Ka Bone Doctor के अगले एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे compression neuropathy की, जो inner side of the foot में होती है और काफ़ी कॉमन है। इसके लिए सर्जन को अवेयरनेस होनी ज़रूरी होती है, वरना वो डायग्नोज नहीं कर पाते। तो अगर आप टार्सल टनल देखें तो it is form by a thick ligament जो मीडियल मैलियोलस से निकल के कैल्केनियम में जाता है और इसके नीचे से जाते हैं flexor hallucis longus, flexor digitorum longus, posterior tibial nerve, posterior tibial artery, posterior tibial vein और टिबियालिस पोस्टीरियर टेंडन। तो पोस्टीरियर tibial nerve का कंप्रेशन होता है between the flexor hallucis longus and the tibial artery. तो इसमें क्या होता है, पेशेंट्स को पेन होता है on the inner side of the foot, वो सोल तक जाता है या हील तक जाता है। कभी-कभी ये part of the heel triad हो सकता है, जैसे acquired flat foot, plantar fasciitis and tarsal tunnel syndrome. तो इसमें पेशेंट ज़्यादा देर खड़ा रहता है या चलता है तो उसे बहुत सिवियर पेन और बर्निंग होती है। बर्निंग बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है इस चीज़ का। बर्निंग होती है medial side of the foot या सोल ऑफ the foot में, अंदर के बाजू ज़्यादा बर्निंग होती है और रेस्ट करने से ये कम हो जाती है। तो इसके causes क्या है? इसके causes होते हैं फ्लेक्सर रेटिनाकुलम थिकनिंग होए, अगर कोई स्पेस ऑक्यूपाइंग लीजन हो जाए अंदर, जैसे कि छोटा ट्यूमर या गैंग्लियोनिक सिस्ट हो जाए। कभी-कभी आर्थराइटिस के कारण ऑस्टियोफाइट्स उस एरिया में नर्व को कंप्रेस कर सकते हैं। और पोस्टीरोमीडियल प्रोसेस ऑफ टेलस का फ्रैक्चर या और कोई ट्रॉमा, पुरानी सर्जरी की हो, इससे प्रीडिस्पोज हो जाते हैं। टीनोसाइनोवाइटिस, गैंग्लियोनिक सिस्ट जैसे मैंने बताया, ये डायबिटीज़ पेशेंट्स में और रूमेटॉइड आर्थराइटिस पेशेंट्स में भी कॉमन होते हैं। कभी-कभी आप जब इसको रिलीज़ करते हो, आप मसल एनॉमलीज देखते हो, जहाँ मसल नहीं होनी चाहिए वहाँ भी मसल होती है और ये थिक होने से भी नर्व कंप्रेस हो जाता है। तो ये देखिए tibial nerve, इसमें कभी-कभी अगर सोल में ज़्यादा symtoms है और हील के आजू-बाजू ज़्यादा symtoms है तो बैक्स्टर नर्व भी इन्वॉल्व होती है और इसे भी रिलीज़ करना चाहिए, सिर्फ ऊपर की नर्व्स नहीं रिलीज़ करनी चाहिए। तो मीडियल प्लांटर, लैटरल प्लांटर और बैक्स्टर नर्व तीनों रिलीज़ करने चाहिए अगर सर्जरी की नौबत आती है तो।
तो अगर आप कंप्रेशन करते हैं behind the posterior medial malleolus तो पेशेंट को पेन होता है। और एक कंप्रेशन टेस्ट है जिसमें आप एंकल ऊपर करते हो और इवर्ट करते हो बाहर की तरफ, तो पेशेंट को ये symptoms पेन बर्निंग के आते हैं। इसे फैलेंस टेस्ट कहते हैं। दूसरा टिनल साइन भी होता है, अगर आप जोर से परकस करें तो कभी-कभी वो जो पेन शूट होता है वो पेशेंट को महसूस होने लगता है। तो पहले तो आपको हिस्ट्री लेनी चाहिए और एग्जामिन करना चाहिए। फुट डिफॉर्मिटीज़ होए तो उसे करेक्ट करना चाहिए। अगर फुट इवर्ट हो रहा है चलने के टाइम तो और प्रॉपर ऑर्थोटिक्स देके फुट का पोजीशन ठीक करना चाहिए। इसकी मेन स्टे ऑफ ट्रीटमेंट होती है रेस्ट, आइस। कभी कभार आप अल्ट्रासाउंड गाइडेड इंजेक्शंस दे सकते हो, लेकिन इसे ज़्यादा डिले नहीं करना चाहिए। अगर थ्री टू फोर मंथ्स में रिलीफ नहीं आता है तो फिर EMG nerve conduction studies करते हैं और देखते हैं कि नर्व कंप्रेशन कितना सिवियर है। अगर तो नर्व कंप्रेशन सिवियर है और पेशेंट नहीं रिस्पॉन्ड कर रहा तो हम सर्जरी प्लान करते हैं। अगर आपको लगता है कि बोनी पार्ट इम्पिंज कर रहा है नर्व पे तो आप सीटी स्कैन कर सकते हो। अगर आपको कोई सॉफ्ट टिश्यू कॉज लगता है तो आप एमआरआई स्कैन भी कर सकते हो सर्जरी प्लान करने के पहले, देखने के लिए कि कोई गैंग्लियोनिक सिस्ट, एबनॉर्मल मसल तो नहीं है और नर्व कहाँ कंप्रेस हो रही है। तो ये सर्जरी होती है दो छोटी इंसिशन से विच हील बेटर। तो ऊपर भी आप फ्लेक्सर रेटिनाकुलम और उसके ऊपर भी फेशिया रिलीज़ करते हैं, फिर आप नीचे जाते हो, तीनों ब्रांचेस नर्व की रिलीज़ करते हैं और एबडक्टर हैलोसिस के यहाँ जो बैक्स्टर्स नर्व जाती है हील की तरफ, उसे रिलीज़ करना भी बहुत ज़रूरी है। तो आज का एपिसोड यहीं ख़त्म होता है। आशा है आपको अच्छा लगा होगा। अगर पसंद आया तो सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, थम्स अप बटन दबाइए और मेरा चैनल देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.